Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज हम बात करेंगे wysolone Tablet के बारे में। इस video में जानेंगे wysolone Tablet की संपूर्ण जानकारी, जिसमें जानेंगे इसकी मार्केट प्राइस क्या है, इसकी कंपोजिशन क्या है, इसे किन किन बीमारियों में यूज कर सकते हैं, साथ में जानेंगे इसके dose, side effects और कुछ सावधानियों के बारे में। तो फ्रेंड्स, आप इस video में अंत तक बने रहिए ताकि आपको इस टैबलेट की संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। फ्रेंड्स, यह मेडिसिन सिस्टमेटिक स्टेरॉयड ग्रुप की दवा है और यह जो है फाइजर लिमिटेड कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है। और इसकी प्राइस की बात करें तो बाईस रुपया है, जिसमें आपको पंद्रह टेबलेट का एक स्ट्रिप मिल जाएगा। इसके एक स्ट्रिप में पंद्रह टेबलेट आता है, देख सकते हैं। और इसकी कंपोजिशन की बात करें तो इसके अंदर prednisolone जो है दस एम जी है। और इसके यूज की बात करें तो अस्थमा में इस टेबलेट के यूज किया जा सकता है, या एलर्जी कैंसर हो गया हो, या गठिया में भी इस टेबलेट का यूज किया जाता है। जो ज्वाइंट में पेन होता है, सूजन हो जाता है, तो उस कंडीशन में भी इस टेबलेट का यूज किया जा सकता है। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर में भी इस टेबलेट का यूज किया जा सकता है, या किसी भी प्रकार के एलर्जी में इस टेबलेट का यूज किया जा सकता है, चाहे वो मेडिसिन से एलर्जी हो गया हो, किसी दवा के कारण एलर्जी हो गया हो, या मौसम के कारण एलर्जी हो गया हो जिसके कारण छींके आ रहा हो, सर्दी जैसी प्रॉब्लम हो, तो उस कंडीशन में इस टेबलेट का यूज किया जा सकता है। या आंखें लाल हो गया हो तो उस कंडीशन में भी जो है इस टेबलेट का यूज किया जा सकता है। ऑर्गन ट्रांसप्लांट में भी इस टेबलेट का यूज किया जा सकता है, क्योंकि ऑर्गन जो होता है शरीर का कोई जो है अंदर का जो पार्ट होता है, हिस्सा, ऑर्गन ट्रांसप्लांट किया जाता है तो बॉडी जो है उसे एक्सेप्ट नहीं किया जाता करता है, इसलिए इस टेबलेट को दिया जाता है ताकि जो है इम्यून सिस्टम कमजोर हो जाए और जो है ऑर्गन जो है बॉडी बॉडी जो है ऑर्गन को एक्सेप्ट कर ले, तो उस उस कंडीशन में भी जो है wysolone Tablet का यूज किया जा सकता है। या स्किन डिजीज में भी इस टेबलेट का यूज किया जा सकता है। जो है खुजली उजली होता हो, दाग दांत दिनाए हो, तो उस कंडीशन में जो है उसमें खुजली होता है, तो उस खुजली को भी रोकने के लिए, कम करने के लिए इस टेबलेट का यूज किया जा सकता है। या हड्डियों में दर्द हो तो उस कंडीशन में भी इस टेबलेट का यूज किया जा सकता है। खाज खुजली हो या ज्वाइंट में पेन होता हो, अर्थराइटिस के कारण जो गठिया है, तो उस कंडीशन में इस टेबलेट का यूज किया जा सकता है। और dose की बात करें तो एडल्ट में एक टेबलेट सुबह में, एक टेबलेट शाम में दिया जा सकता है। ज्यादा जरूरत पड़ने पे तीन टाइम भी दिया जा सकता है। और ज्यादा से ज्यादा दिन में प्रतिदिन जो है साठ एम जी दिया जा सकता है, यानी साठ मिलीग्राम से ज्यादा नहीं दिया जा सकता है। ये दस मिलीग्राम की टेबलेट है और ज्यादा से ज्यादा साठ मिलीग्राम दिया जा सकता है, लेकिन आप बिना डॉक्टर की सलाह से साठ एम जी प्रतिदिन नहीं लें। इसे दिन में दो से तीन टाइम ही लेना चाहिए और एडल्ट में ही दे, बच्चों में इस टेबलेट का यूज न करें। और साइड इफेक्ट्स की बात करें तो ब्लड में जो है शर्करा की मात्रा बढ़ सकती है, लेवल बढ़ सकता है और जो मसल है वो कमजोर हो सकता है और इम्यून सिस्टम भी कमजोर हो, होना, ये इसके साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। या बुढ़ापे जल्दी आना, महिलाओं में पीरियड टाइम से ना आना, या घाव जल्दी नहीं भर, भरना, या उल्टी होना, Nausea Vomiting भी हो सकता है, पसीना ज्यादा आना, हार्ट बर्न, पेट में जलन, या मुहासे आना, कील मुहासे निकलना, थकावट, नींद की कमी, ये इसके साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। इसके अलावा कुछ और साइड इफेक्ट्स देखने को मिलता है ये, या इसके अलावा कुछ और साइड इफेक्ट्स देखने को मिले तो आप जो है wysolone जो है टेबलेट जो है लेना बंद करें और अपने डॉक्टर से दिखाएं। और सावधानी की बात करें तो जिन व्यक्ति को पेप्टिक अल्सर हुआ हो या डायबिटीज के पेशेंट हो या हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट हो, उस कंडीशन में इस टेबलेट का यूज नहीं करना चाहिए। प्रेगनेंसी में और ब्रेस्ट फीडिंग में भी इस टेबलेट का यूज नहीं करना चाहिए। जिन व्यक्ति को मिर्गी का दौरा पड़ता हो या किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम हो या मेंटल रिलेटेड प्रॉब्लम हो तो उस कंडीशन में भी इस टेबलेट को कभी भी नहीं देना चाहिए। बच्चों में भी इस टेबलेट को यूज नहीं करना चाहिए और इस टेबलेट को लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये था prednisolone tablet की, prednisolone 10 mg tablet यानी wysolone tablet की संपूर्ण जानकारी। आपको कैसी लगी comment में जरूर बताइएगा और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस video को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा ताकि और किसी के भी काम आ सके। मैं हमेशा इसी तरह का video अपलोड करता रहता हूँ।